नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सौरभ और स्वागत है आपका Magadh Education में। सेबी यानी कि security and exchange board of India, जो कि भारत सरकार की एक रेगुलेटरी बॉडी है, जो कि भारत की सिक्योरिटी मार्केट या फिर भारत का जो स्टॉक मार्केट है उसको रेगुलेट करने का काम करती है दोस्तों, कि स्टॉक मार्केट के अंदर जो भी पैसा आ रहा है क्या वो सही तरीके से आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है, किसी तरीके से स्टॉक के प्राइस को मैनिपुलेट करने की कोशिश तो नहीं की जा रही है, अकाउंटिंग फ्रॉड तो नहीं किया जा रहा है। इस तमाम बात की जानकारी का जो निगरानी रखा जाता है वो सेबी के द्वारा रखा जाता है दोस्तों, security and exchange board of India. और security and exchange board of India की जो चेयरपर्सन है वो Madhabi Puri Buch है दोस्तों, जिनके ऊपर अमेरिकन शॉर्ट सेलर हिंडनबर्ग के द्वारा एक गंभीर आरोप लगाया गया था, ऐसा बोलकर कि जो Madhabi Puri Buch है वो जो अडानी के ऑफशोर कंपनी है यहाँ पे टैक्स हेवन में, वहाँ पे कह लीजिए कि डायरेक्टली कह लीजिए एक तरीके से दोस्तों यहाँ पे इन्वेस्टेड है और वो कह लीजिए कि अडानी की कंपनी के थ्रू फायदा उठाती है। और अडानी की जो कंपनी है वो एक तरीके से कह लीजिए कि यहाँ पे ओवरसीज के अंदर जहाँ पे टैक्स हेवन है वहाँ पे सेल कंपनियां क्रिएट कर रखी है और उस कंपनी के तहत यहाँ पे एक तरीके से कह लीजिए कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट कह लीजिए कि फंड के रूप में वो इंडियन स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करती है, ताकि जो अडानी का शेयर प्राइस वगैरह है अलग अलग कंपनियों का यहाँ पे दोस्तों उनका एक तरीके से इन्फ्लेटेड प्राइस दिखाया जा सके और जिसके कारण यहाँ पे इस झांसे में आकर बहुत सारे जो इन्वेस्टर है वो इस कंपनी में अपना पैसा लगा देते हैं यहाँ पे। तो इतने बड़े गंभीर आरोप के बाद यहाँ पे कि जो Madhabi Puri Buch का डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है हिंडनबर्ग रिपोर्ट के अंदर यहाँ पे ऐसा मामला निकल कर आया कि वो अडानी कंपनी के साथ मिली हुई है दोस्तों उनके ऑफशोर कंपनी के माध्यम से यहाँ पे। और इसके बाद अब एक बार फिर से यहाँ पे इनके ऊपर फ्रेश एलिगेशन ये लगाया जा रहा है यहाँ पे, और ये किसके द्वारा लगाया जा रहा है तो जो congress party है उनके द्वारा लगाया जा रहा है दोस्तों। यहाँ पे pawan khera का आपने नाम सुना होगा और साथ में जयराम रमेश जो कि यहाँ पे दो मुख्य चेहरे हैं congress party के, उन्होंने इनके ऊपर ये गंभीर आरोप लगाया है कि जो Madhabi Puri Buch है जो कि यहाँ पे भारत सरकार की एक रेगुलेटरी बॉडी की चेयरपर्सन है दोस्तों, तो ऐसा भला कैसे हो सकता है यहाँ पे कि जो कि एक रेगुलेटरी बॉडी की चीफ होते हुए एक कह लीजिए कि दोस्तों प्राइवेट कंपनी से लगातार ये सैलरी भी ड्रॉ कर रही है। ऐसा तो पॉसिबल यहाँ पे नहीं है, क्योंकि आपको ज्ञात होगा कि एक तरीके से कह लीजिए कि आप अगर जो भारत सरकार के किसी भी एक तरीके से मिनिस्ट्री के अंदर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर यहाँ का अगर जो आप वर्किंग हो दोस्तों यहाँ पे, तो आपको किसी और प्राइवेट कंपनी में आप काम नहीं कर सकते हो यहाँ पे, ना तो वहाँ से पैसे आपको आए जा सकते हैं यहाँ पे। लेकिन ऐसा देखा गया कि 2017 से लगातार यहाँ पे पाँच वर्षों से जो ICICI कंपनी है, जहाँ पे पहले ये इन्होंने ICICI सिक्योरिटी के सीईओ के पद पर भी अपना कार्यभार निभा रही थे दोस्तों यहाँ पे, वहां से लगातार इनको सैलरी आ रहा था। और आप जानकर ये चौंक जाओगे यहाँ पे कि पिछले पाँच वर्षों में जो ICICI बैंक से यहाँ पे इनको पैसा आया है वो करीब करीब पाँच गुना ज़्यादा है एज कंपेयर टू सेबी के चीफ के रूप में इनको जो यहाँ पे पैसा दिया गया है दोस्तों। तो इतने बड़े गंभीर आरोप इनके ऊपर लगाए गए हैं और इसके बाद जो ICICI बैंक है उन्होंने भी इसको रिटेलिएट करते हुए क्लेरिफाई किया है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ना तो हमने कोई सैलरी दिया है यहाँ पे इनके रिटायरमेंट के बाद यहाँ पे, और ना ही किसी प्रकार का जो ईसॉप होता है दोस्तों वो हमने इनको प्रोवाइड किया है यहाँ पे। तो हम देखेंगे इसमें, इस वीडियो में यहाँ पे थोड़ा विस्तार में, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, Sebi chief was drawing salary from ICICI, Congress alleges bank deny claim. तो जो यहाँ पे क्लेम किया गया है congress party की ओर से, इसको ICICI बैंक ने पूरी तरह से यहाँ पे फिलहाल के लिए तो डिनाई कर दिया है। अब यहाँ पे कह लीजिए कि लगातार मांग उठाई जा रही है यहाँ पे कि किस प्रकार से आखिरकार यहाँ पे जो सिक्योरिटी मार्केट का जो कि एक रेगुलेटरी बॉडी है यहाँ पे हमारे स्टॉक मार्केट की, इसके चीफ को जो अपॉइंट किया जाता है, इसका प्रोसेस काफ़ी गलत है दोस्तों। यहाँ पे काफ़ी एक तरीके से पारदर्शिता बरतनी चाहिए यहाँ पे सरकार एक तरीके से कह लीजिए कि अदरवाइज गलत फायदा भी इसका उठा सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो, the Congress claimed that Madhabi Puri Buch received an income of R S सोलह पॉइंट आठ crore from the ICICI since joining Sebi in April 2017। तो आप देख सकते हो दोस्तों कि अप्रैल 2017 में यहाँ पे ये कह लीजिए कि ICICI सिक्योरिटी के सीईओ के पद पर यहाँ पे कह लीजिए कि ज्वाइन करती है और तब से यहाँ पे पिछले पाँच वर्षों के अंदर 16.8 करोड़ इनको एक तरीके से कह लीजिए कि दोस्तों है ना पैसा आ जाता है यहाँ पे, है ना। थोड़ा सा गौर करिएगा कि सेबी को ये कब ज्वाइन करती है, 2017 में, यानी कि 2017 से पहले ये ICICI बैंक से जुड़े हुए थे। तो ICICI बैंक के छोड़ देने के बाद भी लगातार ICICI बैंक से इनको पैसा आया जा रहा था। तो सबसे बड़ा प्रश्न यही खड़ा होता है यहाँ पे, आखिरकार एक भारत की रेगुलेटरी बॉडी के साथ जुड़े होने के बावजूद भी भला आप कैसे एक कह लीजिए कि यहाँ पे प्राइवेट कंपनी से जो सैलरी है वो ड्रॉ कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि आप जहाँ पे काम करो केवल वहीं से आपको सैलरी आना चाहिए। ये तो सरासर यहाँ पे गलत है। अदर या हो सकता है कि आप ICICI बैंक को किसी प्रकार का एक तरीके से छूट वगैरह दे रही होंगे या फिर उनके मन मुताबिक आप यहाँ पे पॉलिसी वगैरह अच्छे बनाने की कोशिश कर रहे होंगे, क्योंकि एक चेयरपर्सन के रूप में यहाँ पे आप सेबी से रिलेटेड जो भी नियम कानून बनाते हो उसका बहुत बड़ा असर पड़ता है हमारे इंडियन स्टॉक मार्केट के ऊपर दोस्तों यहाँ पर। और हमारा जो बीएसई है, जो हमारा बेंचमार्क है दोस्तों यहाँ पे, उसका जो टोटल कैपिटलाइजेशन है आज यहाँ पे कह लीजिए कि दोस्तों फाइव ट्रिलियन डॉलर को अचीव करने को है। तो इतना पैसा यहाँ पे होने के कारण अगर जो इस प्रकार के कुछ ऐसा पॉलिसी बना दिया जाता है तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। जो इन्वेस्टर के पैसे हैं वो एक तरीके से कह लीजिए कि दोस्तों यहाँ पे गलत रूप से इस्तेमाल किए जा सकते हैं। तो आपने जाना कि 2017 से पहले पहले ये ICICI बैंक से जुड़ी थी, 2017 में ये सेबी से जुड़ती है और लगातार तब से यहाँ पे कह लीजिए कि सेबी के अंदर ये काम कर रही है दोस्तों। आप देख सकते हो कि ICICI छोड़ने के बावजूद भी इनको अब तक 16.8 करोड़ का इनकम रिसीव हुआ है, जो कि 5 गुना ज़्यादा है एज कंपेयर टू जो इनको सेबी से इनकम मिला है, जो कि महज 3 करोड़ 30 लाख ही होता है दोस्तों। आप यहाँ पे थोड़ा सा गौर करेंगे, इस पर हम बात भी करेंगे कि ICICI की ओर से यहाँ पे क्लैरिफिकेशन भी आया है कि ना तो हमने ईसॉप वगैरह दिया है, ना तो हमने किसी प्रकार का यहाँ पे इनको सैलरी वगैरह दिया है दोस्तों। चलिए अब यहाँ पे शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो, the Congress on Monday accused Sebi chairperson Madhabi Puri Buch of interest, है ना, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट इसी को बोलते हैं कि आप यहाँ पे एक कह लीजिए कि सरकारी एम्प्लॉय होते होने के बावजूद भी आप किसी बैंक से जब पैसा ड्रॉ कर लेते हो उसको यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट कहा जाता है, है ना, कि आप किसी भी सरकारी सर्विस के अंदर हो दोस्तों तो आपको प्राइवेट वाला जो सर्विस है उसको छोड़ना पड़ता है यहाँ पे, है ना, अदरवाइज आप ये, अ, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के अंदर चला जाता है यहाँ पे, जो कि पूरी तरह से विरोधाभास हो जाता है। Alleging that she was drawing regular income from a private bank.
While being a full time member of the market regulatory body, कि एक आप मार्केट रेगुलेटरी बॉडी के फुल टाइम मेंबर हो। आप हो सकता है कि एक तरीके से पार्ट टाइम मेंबर होते तब आपको सैलरी वगैरह आ रहा होता तब ये चलता है, लेकिन आप फुल टाइम मेंबर हो मार्केट रेगुलेटरी बॉडी, यानी कि यहाँ पे सेबी की बात की जा रही है कि आप सेबी की यहाँ पे फुल टाइम मेंबर होने के बावजूद भी भला कैसे आप ICICI बैंक से यहाँ पे सैलरी ड्रॉ कर सकती हो यहाँ पे, और जो कि थोड़ा बहुत अमाउंट नहीं है, 16 करोड़ अमाउंट है दोस्तों, जो कि काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। लेकिन इस पर बैंक ने पूरी तरह से इसको रिफ्यूट कर दिया है, इनकार कर दिया है, और इनका कहना है कि जो भी एलिगेशन लगाए जा रहे हैं congress party की ओर से ये पूरा पूरा सरासर झूठ है यहाँ पे, और हमने बुच को किसी भी प्रकार का कोई सैलरी यहाँ पे नहीं दिया है रिटायरमेंट के बाद, थोड़ा बहुत जो भी यहाँ पे रिटायरमेंट बेनिफिट होता है उसको छोड़कर यहाँ पे। At a press conference in Delhi the Congress allege that since the current Sebi chairperson took office in 2017, तो आप देख सकते हो कि ये जो यहाँ पे congress party की ओर से जो अटैक किया गया यह कहाँ पे किया गया, तो कल यहाँ पे congress party का Congress कॉन्फ्रेंस चल रहा था दोस्तों, प्रेस कॉन्फ्रेंस दिल्ली के अंदर, वहीं पे कह लीजिए कि जो pawan khera है और साथ में जयराम रमेश है, उन्होंने इतने बड़े सवाल यहाँ पे खड़े किए हैं। चलिए आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो सेबी की करंट चेयरपर्सन है दोस्तों, उन्होंने सेबी की एक तरीके से चेयरपर्सन के रूप में कब से कार्यभार संभाला है, तो 2017 से। She has only been drawing a salary from Sebi but has also been holding an office of profit at ICICI bank and its holding continue to receive income from them to this every day. आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे कि इनको सिर्फ और सिर्फ पैसा भी सेबी से मिलना चाहिए दोस्तों, लेकिन ऐसा नहीं है, बल्कि यहाँ पे जो ICICI बैंक है वहाँ पे भी ये एक तरीके से ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के तौर पे यहाँ पे होल्ड करती है और इनको लगातार वहाँ से पैसा एक तरीके से रेगुलर बेसिस पे डे बाय डे यहाँ पे आए जा रहा है दोस्तों। अब चलिए यहाँ पे जो इनका बयान है यहाँ पे है उसको हम पढ़कर आपको सुनाते हैं कि इन्होंने आखिरकार कहा क्या है pawan khera यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान यहाँ पे। When you work at one company you take a salary from there only, कि जहाँ पे आप काम करते हो, जिस भी एक कंपनी में आप काम कर रहे हो दोस्तों, केवल आपको सैलरी उसी यहाँ पे कंपनी से लेना चाहिए। और इसको लेकर जो एक मून लाइट का कॉन्सेप्ट होता है कि आप एक कंपनी के लिए काम कर रहे हो, लेकिन आप साथ में कह लीजिए कि दोस्तों उस कंपनी को बिना बताए आप दूसरे कंपनी के साथ भी जुड़े हुए, तो ये मून लाइट प्रैक्टिस बोला जाता है और काफ़ी ज़्यादा गलत होता है दोस्तों। अदरवाइज हो सकता है कि आप एक कंपनी का जो कॉन्फिडेंशियल डेटा है वो आप दूसरे कंपनी के साथ शेयर कर सकते हो और इसके कारण कह लीजिए कि दोनों कंपनी के बीच में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम भी हो सकता है। तो ये जो मून लाइटिंग का कॉन्सेप्ट है इस पर भी काफ़ी ज़्यादा सवाल जवाब उठते आया है। लेकिन ये तो कह लीजिए कि दो कंपनी के अंदर नहीं है, ये तो भारत सरकार की एक रेगुलेटरी बॉडी की वो भी चेयरपर्सन के रूप में यहाँ पे कह लीजिए कि दोस्तों अपना सर्विस दे रही है। और इसके बावजूद भी भला ऐसा कैसा हो सकता है कि ICICI बैंक जो कि यहाँ पे one of the, uh, top private company है दोस्तों, प्राइवेट बैंकिंग कंपनी है, उससे आप ये पैसा ले रहे हो यहाँ पे। इसीलिए यहाँ पे इतना बड़ा सवाल उठाया गया है कि आपको यहाँ पे जो सैलरी लेना चाहिए वो केवल सेबी की ओर से लेना चाहिए यहाँ पे, क्योंकि आप उसके चेयरपर्सन हो। लेकिन आप यहाँ पे एक तरीके से कह लीजिए कि ICICI बैंक से ले रहे हो दोस्तों। यहाँ पे she was receiving regular income from ICICI bank, Prudential and ESOP from 2017 to 2024। आप देख सकते हो कि लगातार 2017 से 24 तक इनको ICICI बैंक से, प्रूडेंशियल से और साथ में ई शॉप के रूप में लगातार जो इनकम है वो रिसीव हो रहा है। Someone sitting in such a higher position in a regulatory body was receiving a payment from somewhere else, कि भला ऐसे कैसे हो सकता है कि रेगुलेटरी बॉडी की एक हायर पोजीशन पे बैठने के बावजूद भी आप पेमेंट रिसीव कर रहे हो कहीं और से। This is completely a violation of section 54 of Sebi, कि जो यहाँ पे हमारा सेबी एक्ट है दोस्तों, यहाँ पे security and exchange board of India का जो एक तरीके से, अ, कानून है दोस्तों, उसका जो सेक्शन 54 है उसमें साफ-साफ मेंशन है कि आप यहाँ पे सेबी के चेयरपर्सन के तौर पर काम करते हुए किसी बैंक से या फिर किसी और प्राइवेट कंपनी से पैसा ड्रॉ नहीं कर सकती हो, एक तरीके से सैलरी ड्रॉ नहीं कर सकती हो। अदरवाइज हो सकता है कि आप उस कंपनी के बेनिफिट में कोई पॉलिसी वगैरह लेकर आ जाओ, यहाँ पे उस कंपनी को बढ़ावा देने लगे हो जहाँ से आपको फायदा वगैरह हो सकता है। तो एक तरीके से कह लीजिए कि ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट कहलाता है। इसी के रूप में यहाँ पे सवाल उठाया गया है। Madhabi Buch was a full time member of Sebi from April 5 2017 to October 4 2021 before she assume the role of Sebi chairperson. आप देख सकते हो दोस्तों कि 5 अप्रैल 2017 से लेकर 4 अक्टूबर 2021 तक जो माधबी पुरी बुच है वो यहाँ पे कह लीजिए कि, अ, सेबी के अंदर एक फुल टाइम मेंबर के रूप में काम कर रही है और उसके बाद इनको बना दिया गया दोस्तों यहाँ पे सेबी का चेयरपर्सन। तो आप देख सकते हो कि ICICI बैंक से कब निकल चुकी है, तो 5 अप्रैल 2017 से पहले से निकल चुकी है और इसके बावजूद भी, निकलने के बावजूद भी यहाँ पे लगभग लगभग 16.5 करोड़ का जो यहाँ पे पेमेंट है वो इनको रिसीव हुआ है। यहाँ पे Buch who started her career in 1989 with ICICI bank served as the CEO of ICICI security from February 2009 to May 2011। आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे अगर जो माधबी पुरी बुच की अर्लियर करियर की बात करें तो इन्होंने अपने करियर की शुरुआत 1989 में ICICI बैंक के साथ ही किया था यहाँ पे, जहाँ पे उन्होंने सीईओ चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के पद पर यहाँ पे अपना कार्यभार संभाला यहाँ पे ICICI सिक्योरिटी के अंदर फरवरी 2009 से लेकर फरवरी 2011 तक, यानी कि महज आप 2 साल वहाँ पे फुल टाइम मेंबर के रूप में काम करी हो और उसके बाद यहाँ पे आप सेबी के साथ जुड़ जाते हो, लेकिन पैसा आपको अभी तक आया जा रहा है। In its press release the Congress alleged that the total amount received by the Buch from ICICI from her time of joining Sebi in 2017 up until today total of R S 16.8 crore, which is shocking by 5.09 times the income she received from the Sebi during the same period which amount to 3.3 crore only. तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे कि एक जगह से जहाँ से आपने काम करना छोड़ दिया है, जहाँ की आप मेंबर नहीं हो, जहाँ पे आप कुछ भी नहीं हो, वहाँ से आपको 5 गुना ज़्यादा पैसा आता है एज कंपेयर टू जहाँ पे आप पिछले सा-, 5 साल से काम कर रहे हो दोस्तों यहाँ पे, जो कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे शॉकिंग है यहाँ पे। और इसको लेकर आप देख सकते हो कि ICICI बैंक के द्वारा यहाँ पे इसको क्लेरिफाई भी किया गया है, जैसा कि इनके सब्जेक्ट लाइन में ही आप देख सकते हो disclosure under the Sebi regulation 2015 है ना, तो इन्हों-, इनको डिस्क्लोज करना पड़ता है अगर जो, अ, सेबी की ओर से किसी प्रकार का कोई यहाँ पे दिशा निर्देश आता है कि क्या आपके बैंक के साथ कोई जुड़ा वगैरह है। तो आप देख सकते हो दोस्तों, it has come to our attention that there are certain report in media alleging payment of salary by ICICI group to Mrs Madhabi Puri Buch chairperson Sebi. In this connection we would like to clarify as follow. आप देख सकते हो कि कुछ जो रिपोर्ट है मीडिया के अंदर जो सर्कुलेट हो रहा है वहां पे ये क्लेम किया जा रहा है और साथ में यहाँ पे अटेंशन इस पर दिया जा रहा है कि जो यहाँ पे सेबी की चेयरपर्सन या भी मान-, माधबी Buch जो कि पहले ICICI बैंक के साथ जुड़ी थी उनको अभी भी पेमेंट रिसीव हो रहा है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। आप देख सकते हो ICICI बैंक और its group company have not paid any salary और granted any ESOP to Madhabi Puri Buch after her retirement other than her retiral benefit. तो थोड़े बहुत यहाँ पे हम जो यहाँ पे रिटायरमेंट बेनिफिट के रूप में, रिटायरमेंट पर्क्स के रूप में जो भी थोड़ा बहुत दिया है, उसके अलावा हमने किसी भी प्रकार का कोई सैलरी वगैरह या ईसॉप वगैरह यहाँ पे इनको प्रोवाइड नहीं किया है दोस्तों यहाँ पे, है ना, 31 अक्टूबर 2013 के बाद से दोस्तों यहाँ पे ड्यूरिंग हर एम्प्लॉयमेंट जब ये ICICI के साथ जुड़ी हुई थी, she received compensation in the form of salary, retiral benefit, bonus and ESOP in the line with applicable policy. तो हमारे बैंक के जो एक तरीके से कह लीजिए कि, अ, पॉलिसीज है उसके तहत जब ये यहाँ पे एम्प्लॉय थी, जब यहाँ पे अपनी सर्विस दे रही थी, तब यहाँ पे इनको बोनस वगैरह, सैलरी वगैरह, ईसॉप वगैरह दिया जा रहा था। लेकिन यहाँ पे इनके रिटायरमेंट के बाद किसी भी प्रकार का हमने कुछ भी इनको ऑफर नहीं किया है दोस्तों यहाँ पे, यानी कि जो भी एलिगेशन ये लगाए जा रहे हैं, जो भी यहाँ पे क्लेम उठाए जा रहे हैं, सरासर यहाँ पे झूठे, ऐसा इनका कहना है। आप देख सकते हो under the banks ESOP rule the ESOP vest over the next few year from the date of allotment. तो देख सकते हो कि अगर जो कोई बैंक अपने एम्प्लॉय को ईसॉप प्रोवाइड करता है दोस्तों, तो एक झटके में नहीं कर देता है, हो सकता है कि 2 साल बाद करे यहाँ पे, यानी कि कुछ कुछ फिक्स नंबर के अलॉटमेंट पे आपको पूरा प्रोवाइड किया जाएगा ये एक स्पैन पीरियड ऑफ टाइम के अंदर दोस्तों। As per rule existing at the time of ESOP, उस वक्त के जो यहाँ पे ईसॉप के यहाँ पे ग्रांट करने के जो रूल थे दोस्तों, employees including retire employees had the choice to exercise their ESOP any time up to a period of 10 years from the date of vesting. तो देख सकते हो कि जब से उन्होंने एक तरीके से कह लीजिए कि वहाँ पे ज्वाइन किया है या फिर वहाँ से छोड़ा है, तब से 10 सालों के अंदर अंदर जो भी उनका ईसॉप है उसको एक्सरसाइज कर सकते हैं। हो सकता है कि उसी बैंक को दोबारा बेच दे या फिर अगर जो बैंक आगे चलकर शेयर मार्केट पे लिस्ट होती है तो वहाँ पे बेच सकते हैं दोस्तों। तो ईसॉप यही होता है। ईसॉप क्या होता है कि अगर जो कोई प्राइवेट कंपनी है जहाँ पे एक आप कह लीजिए कि, अ, एम्प्लॉय के तौर पर काम कर रहे हो दोस्तों, और आगे चलकर वो जो यहाँ पे बैंक है दोस्तों वो एक तरीके से इतना बड़ा बन जाता है कि वो अपना आईपीओ लॉन्च कर देता है, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग लेकर आता है पैसे जुटाने के लिए एक तरीके से पब्लिक से दोस्तों यहाँ पे। और साथ में जो बैंक है दोस्तों अगर जो उसको प्रॉफिट हो रहा है तो एक तो होते हैं प्रमोटर जिनके पास कह लीजिए कि ज़्यादा प्रॉफिट का हिस्सा उनके पास जाता है, लेकिन प्रमोटर सोचते हैं कि चूंकि ये बैंक का इतना ज़्यादा जो प्रॉफिट हो रहा है, इतना ज़्यादा जो एक तरीके से टर्नओवर या रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, ये हमारे एम्प्लॉय के कारण ही हो रहा है, तो भला क्यों ना यहाँ पे जो भी हमको प्रॉफिट हुआ है उसका कुछ हिस्सा शेयर के फॉर्म्स में यहाँ पे हम अपने एम्प्लॉय के साथ भी शेयर करें दोस्तों। तो यहाँ पे इस रूप में ईसॉप प्रोवाइड किया जाता है एम्प्लॉयज़ को। और यही जो ईसॉप है दोस्तों, अगर जो वो कंपनी आगे चलकर आईपीओ लॉन्च करती है और स्टॉक मार्केट पे लिस्ट होती है, तब यहाँ पे वो जो एम्प्लॉय है जिसको ईसॉप मिला हुआ था वो एक तरीके से कह लीजिए कि उसी कंपनी को वापस बेच सकती है या फिर यहाँ पे स्टॉक मार्केट पे भी वो बेच सकती है दोस्तों, और यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर सकती है यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे जिस वक्त इनको प्रोवाइड किया गया था तब से अगले 10 सालों के अंदर अंदर ये ऐसा कर सकती थी, जो कि अभी यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे पूरा हो भी चुका है। As per income tax rule the difference between the price of the stock on the day of exercise and the allotment price is treated as prerequisite Income and is reflected in the part B of the form 16 of employees including retired employees। तो आप देख सकते हो कि जिस वक्त यहाँ पे वो जो शेयर्स है वो जो ईसोप है अलॉट किया गया है और उस वक्त जब यहाँ पे कह लीजिए कि वो एक्सरसाइज करने वाले यानी कि बेचने वाली है, उस वक्त जो स्टॉक का प्राइस चल रहा है, इन दोनों के जो बीच का डिफरेंस होता है दोस्तों, इसको हम प्री रिक्विजिट इनकम बोलते हैं यहाँ पे। और ये आप देख सकते हो कि जो फॉर्म 16 है इसके अंदर सारा इसके बारे में बातें मेंशन है। तो हमने ऐसा कुछ भी यहाँ पे जो भी हमारी पॉलिसी है या फिर जो भी सरकार का नियम कायदा कानून है उसके अंदर में रहकर ही हमने Madhabi Puri Buch को यहाँ पे एक तरीके से रिटायरमेंट जो भी यहाँ पे पक्ष वगैरह बेनिफिट है वो हमने केवल देने की कोशिश किया है दोस्तों यहाँ पे। तो इनके बारे में जाना है यहाँ पे कि ये 2009 से लेकर 2011 तक जो ICICI सिक्योरिटी है उसके सीईओ के पद पर यहाँ पे इन्होंने अपना कार्यभार संभाला था दोस्तों यहाँ पे। और आप देख सकते हो कि ये जो चेयरपर्सन का, अ, चेयरपर्सन के ऊपर जो आरोप लगाया जा रहा है congress party की ओर से, ये तब निकल कर आ रहा है जब यहाँ पे अमेरिका के अंदर जो एक शॉर्ट सेलर कंपनी है जो कि यहाँ पे पिछले वर्ष भी जो अडानी ग्रुप है उनके ऊपर वायलेशन का एक तरीके से कह लीजिए कि स्टॉक मैनिपुलेशन का है, स्टॉक को इन्फ्लेट करने का है, अकाउंटिंग फ्रॉड वगैरह को लेकर यहाँ पे बहुत बड़ा एक तरीके से कह लीजिए दोस्तों रिपोर्ट तैयार किया था और बहुत बड़ा एलिगेशन भी लगाया था यहाँ पे कि जो अडानी ग्रुप है वो क्या करती है कि इंडिया से बाहर किसी टैक्स हेवन कंट्री के अंदर ऑफ शोर कंपनी क्रिएट करती है, शेल कंपनी क्रिएट करती है, जो कि एक तरीके से उसका कुछ भी आपको एक तरीके से ना तो रेसिडेंस वगैरह ये कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता है, वहाँ पे कोई एम्प्लॉय वगैरह नहीं होते, बस केवल वो इसलिए क्रिएट किया जाता है ताकि इसका नाम लेकर वहाँ से पैसे डाले जा सके अपने कंपनी के ही अंदर और ऐसा दिखाया जाए कि नहीं बाहर के इन्वेस्टर इसके अंदर अपना पैसा डाल रहे हैं दोस्तों, जिसके कारण जो स्टॉक का प्राइस है वो इन्फ्लेट कर जाता है। और यहाँ पे जो एक तरीके से कह लीजिए कि रिटेल इन्वेस्टर वगैरह हो गए या फिर एक तरीके से कह लीजिए कि इंस्टीट्यूशनल या नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हो गए, उनको ऐसा लग रहा है कि जो भी इस एक तरीके से कह लीजिए कि कंपनी का ग्रोथ हो रहा है वो ऑर्गेनिकली हो रहा है यहाँ पे, कि एक तरीके से इनका इंपोर्ट एक्सपोर्ट वगैरह बढ़ रहा होगा या फिर प्रोडक्शन लाइन में काफ़ी अच्छा बढ़ोतरी हो रहा होगा, इसको लेकर एक, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं यहाँ पे। और एक बार फिर से यहाँ पे इस वक्त भी यहाँ पे अडानी ग्रुप के ऊपर हिंडनबर्ग ने एक रिपोर्ट तैयार किया एक तरीके से और एलेज भी किया। तो पिछले बार के कारण, पिछले बार जो यहाँ पे अडानी ग्रुप के द्वारा अडानी ग्रुप के ऊपर जो लगाया गया था दोस्तों, उसके कारण जो अडानी ग्रुप का जो तमाम एक तरीके से स्टॉक मार्केट पर लिस्टेड कंपनी है उसके अंदर एक तरीके से कह लीजिए कि दोस्तों लगभग लगभग 50% से उनका जो सारा शेयर है वो टूट गया था। लेकिन इस वक्त यहाँ पे यानी कि पिछले महीने जो एक तरीके से एलिगेशन लगाया गया उसमें ज़्यादा असर देखने को नहीं मिला। लेकिन इस बार जो यहाँ पे अडा, ये अडानी ग्रुप के ऊपर, अ, केवल यहाँ पे सवाल नहीं उठाए गए थे हिंडनबर्ग के द्वारा, बल्कि जो सेबी की चीफ पर्सन है यानी कि Madhabi Puri Buch और Madhabi Puri Buch के जो हस्बैंड है उनका डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट अडानी ग्रुप का जो यहाँ पे ऑफशोर कंपनी है टैक्स हेवन के अंदर उनके साथ बताया गया था। और ऐसा कहना था कि Madhabi Puri Buch भी इसमें डायरेक्टली इन्वॉल्व है, वो भी एक तरीके से लिए कि अपना पैसा जो है, अ, ऑफशोर कंपनी के थ्रू यहाँ पे अडानी ग्रुप में इन्वेस्ट करती है और काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट बुक करती है, जबकि उनको ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि ये सेबी के ही चेयरपर्सन दोस्तों इन्हीं के हाथ में है कि किस प्रकार के कानून वगैरह एडजस्ट होने चाहिए। तो इतना ये जो क्लेम किया गया था एक तरीके से हिंडनबर्ग के द्वारा और अब यहाँ पे congress party की ओर से किया जा रहा है। और आप देख सकते हो यहाँ पे कि जो जयराम रमेश है उन्होंने जो इंडियन गवर्नमेंट है यहाँ पे, जो मोदी सरकार है, उस पर भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा निशाना साधा। आप देख सकते हो इनका क्या क्या स्टेटमेंट आया है। द नॉन बायोलॉजिकल पीएम, जैसा कि यहाँ पे नरेंद्र मोदी क्लेम भी करते हैं कि उनका जन्म नहीं हुआ है, वो अवतरित हुए यहाँ पे और वो अपने आप को नॉन बायोलॉजिकल बुलाते हैं, ऐसा इनका कहना है। Who has been complicit in providing cover to the Sebi chairperson through his silence, कि जब से यहाँ पे हिंडनबर्ग का रिपोर्ट आया है और जो भी उन्होंने एलिगेशन लगाए थे सेबी चेयरपर्सन के ऊपर, यहाँ पे इस पर नरेंद्र मोदी का चुप्पी साधा जाना ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। Must come clean and answer the following question, what is the fit and proper criteria for appointment of head of the regulatory body, कि यहाँ पे नरेंद्र मोदी को सामने आना चाहिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहिए और बाकायदा ये बताना चाहिए यहाँ पे आखिरकार जो रेगुलेटरी बॉडी का जो हेड होता है, जो चेयरपर्सन होता है, इसका जो अपॉइंटमेंट क्राइटेरिया है दोस्तों, आखिरकार ये किस प्रकार से किया जाता है यहाँ पे, है ना, किस बेसिस पे आप यहाँ पे चेयरपर्सन को अपॉइंट करते हो, इसको आपको क्लेरिफाई करना पड़ेगा यहाँ पे, अदरवाइज इस प्रकार के प्रॉब्लम यहाँ पे आते जाएंगे दोस्तों। और इन्होंने आप देख सकते हो in a statement ICICI bank clarified, तो आपने देखा यहाँ पे कि जो ईसॉप के बारे में बताया जा रहा था जो कि होता है एम्प्लॉय स्टॉक ऑनरशिप प्लान दोस्तों, जिसके बारे में हमने बात किया यहाँ पे कि जो कि अपने एम्प्लॉयज़ को दिया जाता है यहाँ पे, तो ऐसा कहना है इनका कि हमने किसी भी प्रकार का इनको प्रोवाइड नहीं किया है दोस्तों यहाँ पे। अगर जो आप भी स्टॉक मार्केट के अंदर एक तरीके से कह लिए कि दोस्तों इन्वेस्टर हो या फिर ट्रेडर हो, तो आपका इस पर्टिकुलर यहाँ पे जो समाचार निकल कर आ रहा है, जो एलिगेशन निकल कर आ रहा है, इस पर आपका क्या विचार है, अपना विचार आप जरूर व्यक्त कीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। मिलते कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए keep learning, keep growing. This is Saurabh signing off, next one, bye bye.